नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 21 सितंबर। चलिए जानते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों को। Bank of India ने विभिन्न पदों के लिए निकाली रिक्तियां। नौकरी की इच्छा रखने वाले युवाओं के लिए खुशखबरी। Bank of India ने विभिन्न पदों के लिए रिक्तियां घोषित कर दी हैं, जिसके परिणाम स्वरूप जो भी अभ्यर्थी Bank of India की तरफ से निकाले गए नियुक्तियों के लिए आवेदन भरना चाहते हैं वो Bank of India की आधिकारिक वेबसाइट www.bankofindia.co.in पर जाकर भर सकते हैं। आपको बता दें, Bank of India ने विभिन्न पदों के लिए 214 पदों पर आवेदन की मांग की थी, जिसके लिए आवेदन करने की प्रक्रिया 16 सितंबर से शुरू हो चुकी है, जो कि 30 सितंबर तक जारी रहेगी। वहीं इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी भी Bank of India की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर ली जा सकती है। राज्य सरकार ने इंदिरा आवास योजना के अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति को 50,000 देने का लिया निर्णय। राज्य सरकार ने बिहारवासियों के लिए अहम सूचना जारी की है। राज्य सरकार ने 1 अप्रैल 2010 के पूर्व के इंदिरा आवास योजना के अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति तथा अति पिछड़ा वर्ग के लाभार्थियों को अपने अधूरे मकान को पूरा करने के लिए 50,000 रुपए देने का निर्णय लिया है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि 1 अप्रैल 2010 के पूर्व इंदिरा आवास योजना के तहत लाभार्थियों को 35,000 रुपए अथवा उससे कम ही मिलते थे, जिसके कारण उनका मकान अधूरा रह गया था। बिहार में कोविड-19 प्रभावितों की संख्या पहुंची 1,68,000 के पार। बिहार में कोविड-19 प्रभावितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बीते दिन के पिछले 24 घंटे में जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार कुल मिलाकर 1616 मरीज पॉजिटिव पाए गए हैं, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या बढ़कर 1,68,542 पर पहुंच गई है। वहीं अगर हम प्रभावित जिलों की संख्या की बात करें तो अररिया में 64, अरवल में 18, औरंगाबाद में 16, बांका में 36, बेगूसराय में 15, भागलपुर में 49, भोजपुर में 16, बक्सर में 24, दरभंगा में 22, पूर्वी चंपारण में 73, गया में 28, गोपालगंज में 49, jamui में 58, jehanabad में 19, kaimur में 14, katihar में 32, khagaria में 9, kishanganj में 22, lakhisarai में 30, madhepura में 39, madhubani में 49, munger में 33, muzaffarpur में 101, nalanda में 49, nawada में 14, patna में 209, purnea में 73, rohtas में 57, saharsa में 36, samastipur में 24, saran में 32, shiekhpura में 27, sheohar में 11, sitamarhi में 13, siwan में 27, supaul में 93, vaishali में 30, पश्चिम चंपारण में 20। वहीं दूसरी तरफ स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बीते शाम 4 बजे तक जारी किए गए अपडेट के अनुसार कुल मिलाकर 1,54,443 मरीज ठीक हो चुके हैं। वहीं 864 लोगों की जान जा चुकी है। बिहार के मुखिया और एमएलए ने सेल्फी भेज किया डिमांड। बिहार के 50 महिला विधायकों और मुखियाओं ने आगामी विधानसभा चुनाव में 50% महिला उम्मीदवारों को टिकट देने की मांग रखी है। इन महिलाओं ने बिहार के सभी प्रमुख राजनीतिक दलों से 50% महिला उम्मीदवारों को देने की मांग की है। कुछ पुरुष सरपंचों और मुखिया ने भी अपनी आवाज बुलंद की है। उन्होंने भी अपना फोटो और महिलाओं के द्वारा पक्ष में नारे लगाकर 50% टिकट महिलाओं को देने की मांग की है। मिली जानकारी के अनुसार बिहार में यह मुहिम Shakti political power to women एक वुमेन एंट्री ऑर्गेनाइजेशन चला रही है, जो पूरे देश में राजनीति में महिलाओं की उम्मीदवारी को लेकर मुहिम चलाती है।
बिहार के औद्योगिकी क्षेत्र में अब 10% जमीन कमजोर वर्ग और महिलाओं के लिए होगी रिजर्व। बिहार में औद्योगिकी क्षेत्र में अब 10% जमीन सिर्फ अनुसूचित जनजाति, अति पिछड़ों और महिलाओं के लिए आरक्षित होगी। राज्य सरकार ने कमजोर तबके के लोगों और खासकर महिलाओं को उद्योग के क्षेत्र में बढ़ावा देने के लिए यह निर्णय लिया है। इसके साथ ही आरक्षित भूखंडों का आकार अधिकतम 0.25 एकड़ का होगा। राज्य सरकार ने कोविड-19 के बाहर में उद्योग क्षेत्र के कई महत्वपूर्ण प्रयोग किए हैं। डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे ने kaimur के मुंडेश्वरी एवं हरसू ब्रह्मधाम में टेका मत्था। बिहार के डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे ने kaimur जिले के मुंडेश्वरी एवं हरसू ब्रह्मधाम में जाकर मत्था टेका है। साथ ही उन्होंने मन्नत भी मांगी। इस दौरान वो मंदिरों में प्रवेश निषेध होने के कारण खुद मंदिर के गर्भगृह में नहीं पहुंचे और चौखट से ही पूजा अर्चना की। मुंडेश्वरी मंदिर में ही उन्होंने मंदिर का कपाट खुलने के बाद ही प्रवेश नहीं किया। साथ ही नियमों का हवाला देते हुए लोगों को भी इससे जुड़े रहने की सलाह दी। हालांकि डीजीपी के आने के मद्देनजर दोनों जगहों के मंदिरों के कपाट खोल दिए गए थे और वहां पुजारियों की तैनाती की गई थी ताकि पूजा अर्चना कराई जा सके। हर बूथ पर मास्क, सैनिटाइजर और ग्लव्स का होगा इंतजाम। कोविड-19 के बीच विधानसभा चुनाव कराना चुनाव आयोग के लिए बड़ी चुनौती बन गई है। राज्य में तकरीबन 1,06,000 बूथ बनाए गए हैं। चुनाव आयोग के निर्देश के बाद सभी बूथ पर हैंड सैनिटाइजर की व्यवस्था की जाएगी। प्रत्येक मतदान केंद्र पर आधा लीटर हैंड सैनिटाइजर उपलब्ध होंगे, जो हर मतदाताओं की सुरक्षा के लिए रहेंगे। इसके लिए स्वास्थ्य विभाग ने Bihar medical service and infrastructure को 11.41 लाख लीटर हैंड सैनिटाइजर खरीदने का ऑर्डर दे दिया है। इसके अलावा चुनाव कार्य में लगे मतदान कर्मियों और सुरक्षा बलों के लिए प्रति व्यक्ति 100 मिलीग्राम सैनिटाइजर की व्यवस्था की गई है। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे 9 परियोजनाओं का शिलान्यास। बिहार विधानसभा से पहले केंद्र की तरफ से बिहार के लिए तमाम घोषणा की जा रही है। इसके साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 21 सितंबर यानी कि आज फिर से 14,000 करोड़ की सौगात देने वाले हैं। वहीं 9 हाईवे प्रोजेक्ट की नींव रखेंगे। इसके अलावा भी ऑप्टिकल फाइबर इंटरनेट सर्विस का भी शुभारंभ करने वाले हैं, जिसकी मदद से बिहार में 45,945 गांव ऑप्टिकल फाइबर इंटरनेट से जुड़े जाएंगे। यहाँ स्पीड काफी ज्यादा हो जाएगी। हाईवे प्रोजेक्ट्स की बात करें तो इसकी कुल लंबाई 350 किलोमीटर है और इन्हें बनाने में 14,258 करोड़ की लागत आएगी। कोविड-19 जांच में बिहार ने बनाया नया रिकॉर्ड। बिहार में कोविड-19 का कहर लगातार जारी है। इससे संक्रमण में बचाव के लिए राज्य सरकार की तरफ से कई कदम भी उठाए गए हैं। लोगों को मास्क और सैनिटाइजर का उपयोग करने की सलाह भी दी गई है। वहीं लोगों से सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने का भी गाइडलाइन जारी कर दिया गया है। इसी बीच कई लोगों के कोविड-19 का जांच प्रतिदिन किया जा रहा है, जिससे संक्रमण पहले से भारी मात्रा में कम हुआ है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार 19 सितंबर की बात करें तो सिर्फ एक दिन में 1,76,000 लोगों की जाँच की गई है। बिहार में राष्ट्रीय रिकॉर्ड अपने नाम दर्ज किया है। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे बिस्मिल्लाह खान की। बिस्मिल्लाह खान हिंदुस्तान के प्रख्यात शहनाई वादक थे। उनका जन्म डुमराव बिहार में हुआ था। साल 2001 में उन्हें भारत के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। तीसरे भारतीय संगीतकार थे जिन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया। बिस्मिल्लाह खान के प्रारंभिक जीवन की बात करें तो उनका जन्म बिहारी परिवार में पैगंबर खान और मिथुन भाई के यहाँ पर हुआ था। वहीं बिहार के डुमराव के ठठेरी बाजार में एक किराए के मकान में हुआ था। आपको बता दें बिस्मिल्लाह खान काशी के बाबा विश्वनाथ मंदिर में जाकर शहनाई बजाते भी थे। इसके अलावा वो गंगा किनारे बैठकर घंटों रियाज भी किया करते थे। हालांकि उन्होंने साल 2006 में 21 अगस्त को दुनिया को अलविदा कह दिया था।
आनंद महिंद्रा ने 5 किलोमीटर लंबी नहर खोदने वाले बिहार के लौंगी भुइया को ट्रैक्टर किया गिफ्ट। गया के लौंगी भुइया ने पहाड़ से 5 किलोमीटर लंबी नहर खोदकर मिसाल कायम कर दी है, जिसके बाद उनकी चर्चा पूरे देश में हो रही है। इसी क्रम में आनंद महिंद्रा ने भी अब अपनी पहुंच बना ली है। इसके साथ ही मिली जानकारी के अनुसार महिंद्रा ग्रुप के चेयरमैन आनंद महिंद्रा के निर्देश पर गया के स्वराजपुरी रोड स्थित महिंद्रा के डीलर ने लौंगी भुइया को ट्रैक्टर सौंप दिया है। गया के बांके बाजार के लटुआ कोठी लवा गांव में रहने वाले 70 वर्षीय लौंगी भुइया अकेले पहाड़ से गांव तक 5 किलोमीटर तक नहर खोदकर मिसाल पेश की है। इसके साथ ही इसकी जानकारी जब आनंद महिंद्रा को मिली तो उन्होंने ट्वीट करते हुए उनकी सराहना करते हुए ट्रैक्टर देने का ऐलान पहले ही कर दिया था। दिवाली छठ पर बिहार जाने वाले यात्रियों के लिए खुशखबरी। दिवाली और छठ के शुभ अवसर पर बिहार जाने वाले यात्रियों को परेशान होने की जरूरत नहीं है। भारतीय रेलवे के द्वारा आज से 20 जोड़ी क्लोन ट्रेन चलाई जा रही है। इन ट्रेन में अधिकतर ट्रेनें बिहार होकर गुजरने वाली है। सभी ट्रेनों की टिकट बुकिंग भी 19 सितंबर से शुरू हो चुकी है। रेल मंत्रालय की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार इन ट्रेनों का ठहराव सीमित होगा। साथ ही यह ट्रेनें पूरी तरह आरक्षित श्रेणी की होंगी। इनमें पूर्व मध्य रेल क्षेत्र दिल्ली शहर से राजगीर दिल्ली, राजगीर श्रमजीवी express, Darbhanga Delhi, Darbhanga expressway, Muzaffarpur Delhi, Muzaffarpur express और राजेंद्र नगर दिल्ली, राजेंद्र नगर संपूर्ण क्रांति एक्सप्रेस ट्रेनों के नाम शामिल है। इसके अतिरिक्त अन्य संचालित 7 जोड़ी और क्लोन ट्रेन भी बिहार से गुजरने वाली है। बिहार को 2040 तक कार्बन न्यूट्रल स्टेट बनाने की तैयारी हुई शुरू। जलवायु परिवर्तन के कारण पूरी दुनिया वर्तमान समय में कई तरह की परेशानियों का सामना कर रही है। इससे निपटने का एक बड़ा चुनौती बनकर सामने आया है। जलवायु परिवर्तन के पीछे एक बड़ी वजह कार्बन उत्सर्जन है, जिसमें चीन और अमेरिका के बाद भारत दुनिया में तीसरे नंबर पर विराजमान है। देश में कार्बन उत्सर्जन कम करने को लेकर कुछ प्रयास शुरू होने वाले हैं। बिहार में इससे पहले ही यह काम शुरू किया गया था। जलवायु परिवर्तन का खामियाजा सबसे ज्यादा बिहार को पिछले कुछ सालों में भुगतना पड़ा था। इसी को देखते हुए सरकार ने कार्यक्रम की शुरुआत की है, जिसका नाम जल जीवन हरियाली कार्यक्रम रखा गया है। इसके तहत 3 साल के अंदर 24,000 करोड़ खर्च कर पेड़ पौधे लगाए जाएंगे, जिसका प्रयास किया जा रहा है, जिसके परिणाम स्वरूप 2040 तक बिहार कार्बन न्यूट्रल स्टेट बना सकेंगे। चिराग पासवान ने रामविलास पासवान को लेकर जारी किया पत्र। आगामी विधानसभा चुनाव से पहले लोजपा में कुछ सही ढंग से नहीं चल रहा है। मिली जानकारी के अनुसार लोजपा के मुखिया रामविलास पासवान की तबीयत खराब हो गई है, जिसके बाद उन्हें आईसीयू में रेफर कर दिया गया है। वहीं चिराग पासवान ने अपने पार्टी के प्रत्याशियों के नाम बीते दिन एक चिट्ठी में जारी कर दी है, जिसके तहत उन्होंने बेहद मार्मिक रूप से अपने पिता रामविलास पासवान के खराब स्वास्थ्य का जिक्र किया है। चिट्ठी में चिराग पासवान ने बताया कि वो क्यों दिल्ली छोड़कर बिहार विधानसभा चुनाव के लिए बिहार फिलहाल नहीं आ सकते। इसके अलावा सीटों के तालमेल को लेकर भी उन्होंने खुलासा किया है। ट्रैफिक नियम तोड़ने पर अब घर पहुंचेगा चालान। राजधानी patna के चप्पे चप्पे पर सीसीटीवी कैमरे की नजर अब होगी, जिसके परिणाम स्वरूप राजधानी patna में किसी भी तरह की घटनाओं पर लगाम लगाने के लिए patna पुलिस की नजर अब चप्पे चप्पे पर होगी। इतना ही नहीं, ट्रैफिक नियम तोड़ने वालों के घर पर अब चालान भेजा जाएगा। इंटीग्रेटेड कंट्रोल कमांड सेंटर की कंट्रोल रूम में इसकी निगरानी की जाएगी। यह कैमरे गलियां, स्कूल, कॉलेज, अस्पताल और चौक चौराहे पर लगाए जाएंगे। इसके साथ ही patna देश के सबसे अधिक सीसीटीवी कैमरा वाला शहर बन जाएगा। वहीं जाम लगने पर भी तुरंत पुलिस पहुंचकर शहर के चौक चौराहे पर टाइमर वाली ट्रैफिक लाइट लगाएगी।
Canal Man के नाम से मशहूर लौंगी भुइया के अधूरे काम को पूरा करेगी नीतीश कुमार। दरभंगा जिले के रहने वाले Canal Man के नाम से मशहूर लौंगी भुइया के अधूरे काम को राज्य सरकार पूरा करने वाली है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पूरी नहर की खुदाई कराने का आदेश दे दिया है। जल संसाधन मंत्री संजय झा ने इस बात की जानकारी दे दी और कहा है कि इसकी सूचना रविवार को Canal Man को दे दी गई है। जल्द ही उनके द्वारा किए गए अधूरे काम को पूरा करने की शुरुआत राज्य सरकार करेगी। जल संसाधन मंत्री ने आगे कहा कि गया जिले के बांके बाजार प्रखंड अंतर्गत कोटावा गांव निवासी लौंगी भुइया कर्मयोगी है। आज उन्होंने Canal Man से खुद बात की है, साथ ही उन्हें मुख्यमंत्री के निर्देश से अवगत भी करवाया है। राज्य के 13 विश्वविद्यालयों में 4638 पदों पर होगी सहायक प्राध्यापकों की भर्ती। बिहार के 13 परंपरागत विश्वविद्यालयों में 52 विषयों के 4638 रिक्त पदों पर सहायक प्राध्यापकों की नियुक्ति की जाएगी। राज्य सरकार ने रविवार को छुट्टी होने के बाद बिहार राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग को इन पदों पर नियुक्ति की अधिसूचना भेज दी है। अब आयोग जल्द ही इन पदों को विज्ञप्ति पर अभ्यर्थी से आवेदन आमंत्रित कर सकती है। शिक्षा विभाग ने प्रधान सचिव संजय कुमार ने राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग को रविवार की अभियाचना भेजने की जानकारी दे दी है। विभाग के विशेष सचिव गिरिवर दयाल सिंह के हस्ताक्षर से विषयवार और विद्यालयवार इन रिक्तियों को अधिचयन आयोग की तरफ से किया गया है। IGIMS में दिव्यांगों का होगा बेहतर इलाज। बिहार की राजधानी patna के IGIMS में दिव्यांगों और निसंतान के इलाज के लिए केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद की अध्यक्षता में स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे, IGIMS के प्राचार्य अधीक्षक और स्थानीय विधायक संजय चौरसिया के द्वारा फिजिकल मेडिसिन एवं रिहैबिलिटेशन भवन का IVF केंद्र ऑनलाइन उद्घाटन किया गया है। उद्घाटन समारोह में केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने बताया कि दिव्यांगों और निसंतान लोगों के लिए खोले गए PMR centre और IVF centre खोलने के लिए बिहार के लोगों का बेहतर इलाज हो सकेगा और मरीजों को दूसरे राज्य में इलाज करवाने के लिए नहीं जाना पड़ेगा। राज्यसभा में उठा बिहार में फैले कोविड-19 संक्रमण और बाढ़ का मुद्दा। बिहार में कोविड-19 संक्रमण और बाढ़ की दोहरी परेशानी देखी जा रही है। हालांकि इस मुद्दे को उठाते हुए राज्यसभा में रविवार को मांग की गई है कि समस्या का स्थायी समाधान निकाला जाए। शून्यकाल में यह मुद्दा उठाते हुए राजद के मनोज झा ने कहा कि बिहार में हर साल मानसून के दौरान बाढ़ आती है और राज्य में जान माल का भारी नुकसान भी होता है। इस साल तो कोविड-19 का संक्रमण फैला हुआ है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार उन्होंने कहा कि कोविड-19 से बचाव के लिए सुरक्षित दूरी बनाए रखना आवश्यक है। बाढ़ प्रभावित आपदा और साथ ही साथ बिहार में इस साल कोविड-19 के माहौल में यह प्राकृतिक आपदा आई है। ऐसे में सुरक्षित दूरी के मानक का पालन कैसे किया जा सकता है। बिहार भाजपा प्रमुख संजय जायसवाल ने चुनाव का एजेंडा तैयार करने के लिए जनता की राय लेने की कही बात। बिहार विधानसभा चुनाव का एजेंडा तैयार करने के लिए भाजपा जनता की राय लेने वाली है। उसके अनुसार ही अपना घोषणा पत्र भी जारी करेगी। रविवार को राजधानी patna में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बिहार भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल ने उक्त बातें कही हैं। उन्होंने कहा कि बिहार का भविष्य तय करने और अंतिम निर्भर बिहार के लिए जनता से राय लेना होगा। इसके लिए राज्य में नीचे तक जाकर जनता की राय जानी जाएगी। बिहार की जनता को अपनी राय देने के लिए एक नंबर भी जारी किया गया है, जिसके परिणाम स्वरूप अब सभी आम नागरिक 57171717 पर मिस्ड कॉल करके अपनी सलाह दे सकते हैं।
शिक्षा मंत्री ने प्रदेश की शिक्षा व्यवस्था बेहतर होने की कही बात। बिहार में शिक्षा हमेशा से ही सबसे ज्यादा चर्चाओं में बनी रही है। एक समय ऐसा था जब बिहार परीक्षा में कदाचार और टॉपर घोटाले के लिए चर्चा जोर शोर से थी। वहीं शिक्षा मंत्री ने अब दावा किया है कि पिछले 5 साल में बिहार में शिक्षा व्यवस्था पूरी तरीके से बदल चुकी है। बिहार के स्कूल में एडमिशन के लिए बाहर के छात्रों की आवाजाही बढ़ गई है। बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना की शुरुआत 2 अक्टूबर 2016 को हुई। इसके तहत उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए निर्धन छात्र छात्राओं को 4 लाख की राशि ऋण के रूप में उपलब्ध कराई जा चुकी है। इतना ही नहीं, साइकिल खरीदने के लिए 9वीं के छात्र छात्राओं को प्रति छात्र छात्रा 3000 रुपए की दर से साइकिल खरीदने के लिए भी उनके बैंक खाते में डीबीटी के माध्यम से भेजे जाने की बात भी कही गई है। राजद लेफ्ट की बैठक हुई खत्म। राजद और वामदलों के बीच बीते दिन बैठक का आयोजन करवाया गया था, जहां पर मीटिंग के बाद राजद कार्यालय के बाहर निकले वामदलों के नेताओं को तेवर देखने लायक था। बैठक के दौरान हुई बातचीत से पार्टियां संतुष्ट नजर नहीं आई। हालांकि वामदलों ने मीडिया से सिर्फ इतना कहा कि महागठबंधन के साथ है और वामदलों की तरफ से विधानसभा चुनाव में सीटों की मांग की गई है, जिस पर राजद की तरफ से इनकार करने की खबर आई है, जिसके बाद वामदल के नेता नाराज नजर आ रहे हैं। राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह से पूछताछ की गई तो उन्होंने कहा कि अभी इसका जवाब नहीं दिया जा सकता। एनसीबी ने सुशांत सिंह राजपूत की पूर्व मैनेजर श्रुति मोदी और जया शाह को भेजा समन। सुशांत सिंह राजपूत मामले में एनसीबी के हस्तक्षेप के बाद कई लोगों को सलाखों के पीछे भेजा गया है। इसी क्रम में बीते दिन सुशांत सिंह राजपूत की पूर्व मैनेजर श्रुति मोदी और जया शाह को समन भेज दिया गया है, जिसके बाद आज उनकी पेशी होने की उम्मीद जताई गई है। समन में कहा गया है कि श्रुति और जया को सोमवार को एनसीबी के सामने पेश होना होगा। आपको बता दें, सुशांत सिंह राजपूत मामले में एनसीबी अब अपने तरीके से जांच पड़ताल कर रही है। अब तक कुल 18 लोगों को हिरासत में लिया जा चुका है। दिल्ली कैपिटल्स में सुपर ओवर में किंग्स 11 पंजाब को 2 विकेट से दी गई मात। आईपीएल के 13वें संस्करण में बीते दिन खेले गए दिल्ली कैपिटल्स के सुपर ओवर में किंग्स 11 पंजाब को 2 विकेट से हराकर रोमांचक जीत दर्ज की है, जिसकी जानकारी के अनुसार मार्कस स्टोइनिस के अर्धशतक की बदौलत दिल्ली ने 20 ओवर में 8 विकेट खोकर 157 रन बनाए। जवाब में पंजाब की टीम ने 20 ओवर में 8 विकेट खोकर 157 रन बनाए, जिसकी वजह से मैच टाई हो गया। वहीं अंतिम 3 गेंदों पर 12 रन दिए गए और लगातार 2 विकेट उन्होंने लिए। इसकी वजह से पंजाब मैच नहीं जीत पाई। पंजाब को मैच की आखिरी गेंद पर जीत के लिए सिर्फ 1 रन चाहिए था। मयंक अग्रवाल ने पंजाब के लिए 89 रनों का जुझारू पारू खेली थी। इसके साथ ही मयंक अग्रवाल ने मैच को टाई करवाया। ओप्पो के नए स्मार्टफोन पर होगा महेंद्र सिंह धोनी का ऑटोग्राफ। ओप्पो रेनो 4 प्रो नया मोबाइल रेनो 4 प्रो का एक और वेरिएंट पेश किया गया है। यह नया वेरिएंट गैलेक्टिक ब्लू रंग में आया है। साथ ही इस पर इंडियन क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी का ऑटोग्राफ भी मौजूद है। मोबाइल के फीचर्स और दाम में कंपनी ने कोई परिवर्तन हालांकि नहीं किया है। मोबाइल का दाम 34,990 ही है, जो कि इसके 8 GB और 128 GB का दाम है। महेंद्र सिंह धोनी के प्रशंसकों के लिए ओप्पो के इस फोन को रीडिजाइन किया गया है तथा मोबाइल कैरियर और ऑटोग्राफ के साथ महेंद्र सिंह धोनी लिखा गया है।
कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है उजाला चौधरी, सोनू राजवंशी, मिथुन सिंह, शहनवाज अहमद, सुबोध कुमार, अरविंद प्रसाद, नितेश कुमार, ओमकार सिंह, पवन एंटरटेनमेंट, चंदन कुमार, हेमंत राज, शंकर यादव, जलंधर शेखर, जयशंकर कुमार, रवि रंजन कुमार, नीरज। इसके साथ ही हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार कोविड-19 को नियंत्रित करने में बिहार सरकार सफल साबित हो पाई है या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हो तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।